Hello everyone, I welcome you all on Abhimanyu IAS. So Abhimanyu IAS की इस न्यू पहल जिसमें हम हरियाणा सिविल सर्विसेज 2024 को टारगेट करने वाले हैं, अभ्यास 2.0 में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है दीपाली कक्कड़ एंड मैं आज आपके साथ जुड़ी हूँ to to prepare to discuss on the Haryana GK। ठीक है, तो HCS के अंदर, ठीक है, हरियाणा सिविल सर्विसेज के अंदर Haryana GK जो होता है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट भी हो जाता है। ठीक है, I would not say it is a subject. ठीक है, ये ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो हमें इंटरनलाइज करनी है अगर हमें HCS को क्लियर करके हरियाणा के अंदर एक ऑफिसर बनना है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम सबसे पहले हरियाणा के बेसिक्स को समझें। ठीक है, don't take it as a subject, understand कीजिए इंपॉर्टेंस क्या है। ठीक है, आप उस राज्य में जाके एक अफसर बनने वाले हैं, वहाँ के लोगों को समझने के लिए पहले आपको उस राज्य की हिस्ट्री पता होनी चाहिए। ठीक है, उस राज्य की ज्योग्राफी के बारे में आपको पता होना चाहिए। ठीक है, नहरों का अगर विवाद होता है तो उसके पीछे के आपको कारण पहले पता होने चाहिए। ठीक है, तो ये सब्जेक्ट नहीं है, you can take it कि आज से आपकी जो हरियाणा का अफसर बनने की जो सफ़र है, ठीक है, उसकी शुरुआत हो जाती है। तो Haryana GK को आपने बहुत ही अच्छे से पढ़ के चलना है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रीलिम्स मेंस, ठीक है, उसके हिसाब से। सो, हम Haryana GK को आज से शुरू करेंगे, राइट। एंड ठीक है, हम जो अपने सेशंस रखेंगे इनमें हम एमसीक्यू वाइज भी करेंगे। ठीक है, एंड सबसे पहले हम इंफॉर्मेशन, ठीक है, आज हमारा क्या है, आज हमारा एक बेसिक्स, जो बेसिक्स जीके हम बोलेंगे ना हरियाणा की, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। जो आप कोई भी अगर हरियाणा का एग्ज़ाम टारगेट कर रहे हो तो वो आपको पता होने चाहिए। I would say जो भी आज हम इंफॉर्मेशन करेंगे ये आपको अपनी फिंगर टिप्स पे याद कर लेनी है। ठीक है, दो बार रिवाइज कीजिए, तीन बार रिवाइज कीजिए, but this should be completely on your I would say finger tips. ठीक है, आपको अच्छे से ये याद होनी चाहिए। अगर हम Haryana GK को अच्छे से प्रिपेयर करेंगे तो हम हरियाणा को ही समझने की अपनी कोशिश को जो है शुरू कर रहे हैं। ठीक है जी, सो हम शुरू करते हैं। और सबसे पहली रिक्वायरमेंट है अगर हमें Haryana GK को प्रिपेयर करना है, ठीक है, तो वो है कि हमें हरियाणा का मैप इंटरनलाइज करना है, हमें हरियाणा का मैप अच्छे से याद कर लेना है। ठीक है, सो मैप आपके सामने है अपने, अगर आप जो भी आपका स्टडी टेबल है, आपका कोई स्टडी रूम है, वहाँ पे हरियाणा का मैप जो है आपने अपने सामने पेस्ट कर लेना है। ठीक है, किसी भी चीज़ की अगर बात होगी सबसे पहले आपको डिस्ट्रिक्ट सारे याद करने हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स याद करनी है। ठीक है, आज भी हम जो है अपना बेसिक सारी ज्योग्राफी, जो ज्योग्राफिकल फीचर्स हैं कुछ, ठीक है, कि हरियाणा जो है इंडिया का कौन सा स्टेट बना, ठीक है, कैसे उसकी जो है फॉर्मेशन हुई, कौन-कौन से इसके डिस्ट्रिक्ट कौन-कौन से स्टेट के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, ये सारे चाहे ये बेसिक हैं बट बहुत ही ईजिली आज हम इस सेशन में कवर करने वाले हैं। और हर एक चीज़ को कवर करने का, याद करने का सबसे बेहतर ढंग है कि आप जो है साथ-साथ अपना मैप ओपन रखें, ठीक है। बाद में हम डिस्ट्रिक्ट वाइज भी अपनी प्रॉपर रिवीजन करेंगे, उसमें भी आप अगर मैप अपना साथ रखेंगे तो आपको हरियाणा का जो नक्शा है आपके दिमाग में छप जाएगा और यही हमें करना है, ठीक है। जब हम किसी खिलाड़ी की बात करेंगे तो हमारे सीधा दिमाग में मैप में आना चाहिए कि उसका जो डिस्ट्रिक्ट है वो कौन सा है। क्लियर है? ठीक है जी। सो अब हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपसे हम बात करेंगे बेसिक्स कुछ फॉर्मेशन ऑफ हरियाणा के बारे में, ठीक है। सो फॉर्मेशन ऑफ हरियाणा की अगर बात करें तो हरियाणा कब एग्जिस्टेंस में आया, ठीक है। सो वै, वैसे तो हरियाणा जो है हमारा बहुत ही एक एंशिएंट टाउन है, ठीक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन का भी टाउन है, ये आर्यव्रत का भी जो है पार्ट रहा, ठीक है। बट कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स ने क्या किया, जो हरियाणा है इसको पंजाब में मिला दिया, सो that जो हरियाणा है उसकी जो वॉइस है वो कम की जाए, ठीक है। ऐसे जो बिलीफ्स जो हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो आफ्टर इंडिपेंडेंस कहीं ना कहीं ये चीज़ देखी जा रही थी कि धर्म के आधार पर या लैंग्वेज के बेसिस पर जो है डिविजन्स नहीं करना चाहते थे, बिकॉज इंडिया की यूनिटी बहुत उस टाइम इंपॉर्टेंट थी। बट आफ्टर सम टाइम क्या हुआ, थोड़ी थोड़ी रेजिस्टेंस देखने को मिली, ठीक है। इसी तरह जो है अलग अलग लिंग्विस्टिक बेसिस पे, भाषा के आधार पर जो है जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स हैं, जो राज्य हैं वो बनने लगे, ठीक है। तो ऐसे ही हरियाणा भी, ठीक है, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन जो है उसकी रिकमेंडेशन के ऊपर, ठीक है, इसको बाइफरकेट किया गया, ठीक है। I would say trifurcate, ठीक है। तीन विभाजन जो है किए गए थे पंजाब के, ठीक है। जो पंजाबी बोलने वाला क्षेत्र था उसको पंजाब में रखा गया, हरियाणवी हिंदी वाला जो है हरियाणा बनाया गया, और ऐसे ही जो हिली स्टेट्स हैं उसके साथ हिमाचल प्रदेश एक अलग स्टेट बना, ठीक है। सो सबसे फर्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या हो गई हमारी कि when did Haryana came into existence, so first November 1966, ठीक है। फर्स्ट नवंबर 1966 जो है इस दिन हरियाणा जो है इसकी फॉर्मेशन हुई थी। It become seventeenth state of India, ठीक है। This is an important information आपको याद रखना है। हरियाणा कौन सा स्टेट बना था, सेवनटीन्थ स्टेट बना था, ठीक है ना। ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है बट याद रखेंगे। उसके साथ साथ हरियाणा डे कब मनाया जाता है, तो अभी अभी ही ये मनाया गया था फर्स्ट ऑफ नवंबर को, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपने अपने साथ साथ जो है नोट्स में ऐड करते जाइए। बहुत ही सिंपल वे में मैंने जो है आपके लिए ये सारे नोट्स प्रिपेयर किए हैं, इन्हीं को आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। या फिर ये पीडीएफ भी आपको जो है हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, you know कि आपको जो है आपके लेक्चर्स के साथ मिल जाएगी। क्लियर। सो फॉर्मेशन की बात हमने कर ली। फर्स्ट नवंबर 1966 को Haryana become seventeenth state of India. Haryana day कब सेलिब्रेट किया जाता है? First November. Very good. Next, capital of Haryana, very easy question, Chandigarh, ठीक है, हम सबको पता है पंजाब एंड हरियाणा जो है इन दोनों की कंबाइंड कैपिटल है। पहले ये प्रपोजल जो है कुछ सालों के लिए किया गया था, ठीक है, बट अभी तक ये कंटिन्यू हो रही है, जो हम बोल सकते हैं सिस्टम अभी तक कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है। और उसी के साथ साथ जो हम बोलेंगे हाई कोर्ट है पंजाब एंड हरियाणा की, वो भी कॉमन है, राइट, क्योंकि जो लेजिस्लेटर, लेजिस्लेटिव है, ठीक है, वो भी कॉमन ही जगह पे बैठता है, एंड जो हाई कोर्ट है वो भी क्या है, कॉमन है। So Punjab and Haryana high court in Chandigarh, ठीक है। उसके साथ साथ नेक्स्ट देखिए अब, ठीक है, टोटल एरिया ऑफ हरियाणा, ठीक है, टोटल एरिया ऑफ हरियाणा जो है ये क्वेश्चन बेसिक है, बट you can expect कि ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में आ सकते हैं। एक्यूरेट फिगर कई बार डिफिकल्ट हो जाती है, बट आपको एटलीस्ट इतना रहना चाहिए कि 44,000 तो है, ठीक है, 44,212 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो है total geographical area of Haryana. और अगर इंडिया की टर्म्स में बात करें, ठीक है, तो ये पूरे इंडिया के क्षेत्र का 1.34% है, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम्स में ज़रूर पूछे जाते हैं। सो ये सारी इन्फॉर्मेशन भी आपको याद रखनी पड़ेगी। What is the total geographical area of Haryana, that is 44,212 square kilometre, and ये भारत का सिर्फ 1.3% जो है वो बनता है। क्लियर हो गया। अभी रैंक, ठीक है, एरिया वाइज रैंक क्या हो गया अब ट्वेंटियथ, ठीक है, नाइनटीन्थ है पंजाब, आफ्टर पंजाब, ठीक है, उससे थोड़ा सा छोटा जो है हरियाणा बनता है एरिया वाइज। क्लियर हो गया। पॉपुलेशन वाइज कितना है, सेवनटीन्थ, ठीक है, ये सारी रैंक्स आपको याद करनी है। कितने नंबर का बना था, सेवनटीन्थ, पॉपुलेशन वाइज सेवनटीन्थ, ठीक है, area wise twentieth. Clear. And population जो है 2011 की सेंसस के हिसाब से भी यहाँ पे मेंशन है, बट ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट I would say कि total area as a percentage of, total area as a percentage of India's total geographical area, ठीक है, area wise rank, population wise rank, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको जो है अच्छे से याद कर लेनी है। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन आ जाता है, who is the first governor of Haryana और who is the first chief minister of Haryana, ठीक है। So first governor is Shri Dharmveer, ठीक है, श्री धर्मवीर जो हैं ये फर्स्ट गवर्नर हुए हरियाणा के, एंड फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे श्री पंडित भागवत दयाल शर्मा। क्लियर है। ये भी आपके बेसिक्स में से सारे क्वेश्चन आते हैं, स्टेटमेंट टाइप में भी क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। अगर मैं इस स्टेटमेंट को चेंज कर दूं विद 50,000 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, Haryana becomes twentieth state in the rank wise, area wise rank in the India, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत हो गई, ठीक है। तो इसलिए आपको ये सारे कुछ फैक्ट्स जो हैं इस स्लाइड में जो हैं आपको अपने हरियाणा HCS के लिए अच्छे से याद कर लेने हैं, ठीक है जी। चलते हैं अब नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है और इसके साथ साथ हमें क्या है, अपनी इमेज को, मैप की इमेज को भी हम साथ साथ रेफर करते हुए चलेंगे। सबसे पहले बाउंड्रीज ऑफ हरियाणा, ठीक है। So shares boundary with Haryana, shares boundary with, ठीक है, five state and two union territories, और इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। मैं आपको दो कंफ्यूजन वाले पॉइंट्स जो है अलग अलग नोट्स में मिलते हैं, उन दोनों के बारे में भी बता दूंगी एंड क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो हरियाणा किस किस के साथ जो है बॉर्डर शेयर करता है, फर्स्ट पंजाब, ठीक है, सेकंड राजस्थान, राइट, थर्ड क्या हो गया हमारा उत्तर प्रदेश, ठीक है, फोर्थ क्या हो गया हिमाचल प्रदेश, एंड यहाँ पे ना यमुनानगर का थोड़ा सा जो एरिया है ये उत्तराखंड के साथ भी, ठीक है, कालेसर वाला जो रीजन है वो बॉर्डर शेयर करता है। कहीं कहीं मेंशन है कि ये रिवर बाउंड्री शेयर करता है, बट कालेसर का थोड़ा सा जो रीजन है वो उत्तराखंड के साथ, ठीक है, बाउंड्री शेयर करता है। सो, क्या है, कितने लिस्ट हमारे कितने जो स्टेट्स हैं जो हरियाणा के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, फाइव, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश, ठीक है। और दो जो है हमारी यूनियन टेरिटरीज हो जाती हैं, ठीक है। सो एक तो है जी Chandigarh and second is Delhi, ठीक है। ये सारी अब चीज़ें आपने मैप के साथ साथ देखते हुए चलनी है, अपने नोट्स बनाते हुए चलिए, ठीक है। कौन कौन सी हो गई, Chandigarh as well as New Delhi जो है ये हमारी दो यूनियन टेरिटरीज होगी जिसके साथ हरियाणा जो है अपनी बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है। तो अब हमें देखेंगे लेटीट्यूड एंड लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट, ठीक है, इन दोनों की भी बात कर लेते हैं। तो लेटीट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, ठीक है, ये दो जो है बेसिक टर्म्स होती हैं, लॉन्गिट्यूड, अक्षांश एंड देशांतर, ठीक है। क्या किस चीज़ में हेल्प करते हैं ये हमें मैप पे किसी भी जो लोकेशन है, किसी प्लेस की स्पेसिफिक लोकेशन को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। And latitude and longitudinal extent of Haryana जो है वो हमें बताता है कि अगर हम दुनिया के ऊपर नक्शे में देखना चाहें तो इतने से इतने लेंथ जो अक्षांश और देशांतर में हमें हरियाणा मिल जाएगा, ठीक है। सो इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें से भी बनता है, longitude and latitudinal extent of Haryana, ठीक है। इसको भी हम देखते हुए चलते हैं। So east and north and, ठीक है, या फिर साउथ और वेस्ट, ये चीज़ें अगर आपको ध्यान में है ना, सो ये क्वेश्चन आप बड़े इजीली कर सकते हो। क्वेश्चन आएगा तो मैं बताऊंगी कैसे, ठीक है। अभी हम नेक्स्ट डाटा की तरफ चलते हैं और देखते हैं अपना लॉन्गिट्यूडनल एंड लेटीट्यूडनल एक्सटेंट, ठीक है। सो लेटीट्यूड की बात करें तो 27 से 30, ठीक है, 3 डिग्रीज ईच लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 3 डिग्रीज है, ठीक है। जो हमारा लेटीट्यूड है वो है twenty seven point, twenty seven degree thirty nine minutes to thirty degree thirty five minutes, ठीक है। मैप पे चलते हैं, उस पर मैं आपको मार्क कर देती हूँ। तो अगर हमारा जो मेवात है, ठीक है, मेवात में जो हमारा लेटीट्यूड है, लेटीट्यूड अब क्या होते हैं उसके बारे में मैं थोड़ा सा डिस्कस कर लेती हूँ। लेटीट्यूड होते हैं angles parallel to the equator, मतलब अगर हम अर्थ के सेंटर को बोलते हैं कि इक्वेटर है, तो इक्वेटर से इक्वल एंगल पे अगर लाइंस बनाई जाती हैं, ठीक है, इक्वेटर से यहाँ पर से अगर इक्वल एंगल्स पे जो लाइन बनाई जाती हैं जो अर्थ को डिवाइड करती हैं, इनको हम बोलते हैं लेटीट्यूड्स, ठीक है। और जनरली नॉर्थ वाली साइड जो लेटीट्यूड्स होते हैं उनको पॉजिटिव माना जाता है, साउथ वाली साइड को जो है वो नेगेटिव माना जाता है, ठीक है। और इसी तरह अगर हम लॉन्गिट्यूड्स की बात करें तो प्राइम मेरिडियन, ठीक है, प्राइम मेरिडियन जो है वो ग्रीनविच इंग्लैंड से होकर गुजरता है। ये सारा आप ज्योग्राफी में भी कवर करेंगे, ठीक है। हम सिर्फ बेसिक समझ रहे हैं थोड़ा सा, सो that हम हरियाणा को जो है ईजिली अंडरस्टैंड कर पाएँ, ठीक है। सो प्राइम मेरिडियन से, ठीक है, जो इक्वल एंगल चलते हैं टुवर्ड्स द ईस्ट, ठीक है, ईस्ट की तरफ जो इक्वल लाइंस हैं, ठीक है, ये तो थोड़ा सा गलत हो गया, जो ईस्ट की तरफ इक्वल लाइंस हमारी चलती हैं और जो अर्थ को डिवाइड करती हैं फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, उनको हम क्या बोलते हैं जी, लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है। सो इन दोनों को हमने याद रखना है, ठीक है। अब इंडिया क्या है, इंडिया जो है वो ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड्स में आता है। क्वेश्चन में कभी भी आपको लॉन्गिट्यूड पूछा हो और उसमें किसी भी लॉन्गिट्यूड के साथ अगर जो है वेस्ट डब्ल्यू लिख दिया गया है तो वो ऑप्शन आपने क्या है जी, एलिमिनेट कर देना है, राइट। तो अगर इंडिया हमारा जो है, ठीक है, वो ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड्स में आ रहा है तो हरियाणा भी इंडिया का ही पार्ट है, तो वो भी ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड्स में भी में ही आता है, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूड जो है वो सिरसा से लेके हमारे यमुनानगर तक कवर होते हैं, ठीक है, 74 डिग्री से 77 डिग्री तक, ठीक है। आगे मिनट्स भी हैं, उनको भी हम देखेंगे। एंड जो हमारे लेटीट्यूड्स थे, they are at 27 degrees to 30 degree, ठीक है, यहाँ पंचकुला तक, ठीक है। और अब जैसे मैंने बोला कि लॉन्गिट्यूड जो हैं वो ईस्ट में आते हैं, तो लैटिट्यूड्स किस में आते हैं, अगर आप ये भी ध्यान में रखेंगे तो भी जो है क्वेश्चन आप इजीली अटेम्प्ट कर पाएँगे। तो इंडिया क्या है, इंडिया नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में आता है। Again Haryana is part of India only, ठीक है। तो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जो भी लैटिट्यूड्स आएँगे उनके साथ क्या आएगा, एन लिखा आएगा। सो, हमारे लैटिट्यूड हैं 27 degree 39 minute to 34 degrees 35 minutes northern, ठीक है, एन। तो ये जो लैटिट्यूड्स हैं हमें ये भी अच्छे से याद रखने हैं, ठीक है। एक बार लॉन्गिट्यूड्स एंड लैटिट्यूड्स को अच्छे से देख लेते हैं, उसके बाद में आपको जो है जो डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री शेयर करते हैं विद द डिफरेंट स्टेट्स उनको डिस्कस करेंगे, right. So latitude of Haryana is 27 degree 39 minutes north to 30 degree 35 minutes north, clear है। तो अप्रॉक्सीमेटली ज़रूर याद रखना है, latitude longitude of Haryana covers approximately 3 degrees, right, 27 to 30 and 74 to 77, ठीक है। लॉन्गिट्यूड की बात करें 74 degree 28 minutes to 77 degree 36 minutes east, clear है जी। उसके साथ साथ हरियाणा के डिवीजन की बात करते हैं तो हरियाणा की टोटल 6 एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन्स हैं, अंबाला, रोहतक, गुड़गांव, हिसार, करनाल एंड फरीदाबाद, ठीक है। इन जो डिवीजन्स की बात है हम आगे अपने जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज पूरा हरियाणा को रिवाइज करेंगे तब डेप्थ में करेंगे, राइट। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन कंफ्यूजन का पॉइंट भी बनता है वो देख लेते हैं।
लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, तो स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट बनता है हमारा फरीदाबाद एंड लार्जेस्ट बनता है सिरसा, ठीक है। और ये जो इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, अगर आप विकीपीडिया पे चेक करेंगे तो आपको विकीपीडिया पे भवानी, भिवानी जो है उसका जो एरिया है वो ज़्यादा शो करते हैं, तो वो बिल्कुल इनकरेक्ट है, उसके ऊपर आपने नहीं जाना है। क्लियर है जी। सो अब हम अपना जो है, राइट, अब हम देखेंगे अपना साथ साथ जो भी district different different boundary share करते हैं। हमने लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट जो है वो देख लिया है। हमारा सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट हरियाणा का होता है सिरसा, ठीक है जी, एंड सबसे छोटा जो है वो है जी फरीदाबाद। क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं अपना सारे जो भी डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री शेयर करते हैं, ठीक है, विद डिफरेंट स्टेट्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, अगर आप एक बार इसको ध्यान से मैप के थ्रू देख लेंगे so it will be easier to cover in all aspects, right. सबसे पहले बात करते हैं सबसे ईजी हिमाचल प्रदेश से। हिमाचल प्रदेश के लिए याद रखना है आपने पे, ठीक है, मतलब कि पी ए वाई, ये तीन डिस्ट्रिक्ट हैं जो कि हिमाचल प्रदेश के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, पंचकुला, हरियाणा एंड यमुना नगर, ठीक है। तो ये बहुत ही ईजी हो गया हमारा कि हमने हिमाचल प्रदेश के साथ जो हरियाणा के total three district boundary share करते हैं वो है पंचकुला, अंबाला एंड यमुनानगर, ठीक है। उसके बाद सेकंड उत्तराखंड का कौन सा जो डिस्ट्रिक्ट है बाउंड्री शेयर करता है, तो मैंने बताया था यमुनानगर का कालेसर पॉइंट, ठीक है। एंड यमुनानगर का कालेसर ही जो है, ठीक है, it is the most eastern point of the Haryana, ठीक है, this is the most eastern point of Haryana, right. Panchkula के पास है सादपुर, पंचकुला के पास है सादपुर जो कि मोस्ट नॉर्दर्न पॉइंट है। क्लियर हो गया। सिरसा के पास चौटाला विलेज जो हो जाता है हमारा वेस्टर्न पॉइंट, ठीक है जी। तो ये सब जो नोट्स हैं ना एडिशनल आप अपने साथ ऐड करते चलिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बेसिक होते हैं हमारे, जिसको कभी बच्चे जो है इग्नोर कर देते हैं। एंड मेवात के पास, ठीक है, दिख नहीं रहा है तो यहाँ लिख देती हूँ, साउथ में हमारा जो मेवात पे आता है Doha, that is the southern most part of the Haryana, ठीक है, ये भी हो गया। अब हम डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहे थे, हिमाचल प्रदेश के साथ कितने डिस्ट्रिक्ट शेयर करते हैं जी, तीन, पंचकुला, अंबाला एंड यमुनानगर। उत्तराखंड के साथ एक ही, यमुनानगर का कालेसर वाला रीजन, 11 समथिंग किलोमीटर की बाउंड्री है एंड वो मैप पे भी नहीं शो होती है, ठीक है, कहीं भी कभी आप मैप पे चेक करोगे तो वो मैप पे भी शो नहीं होती है, ठीक है। सो ये भी याद रखना है। उसके बाद पंजाब मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, पंजाब के साथ जो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर शेयर करते हैं, सिरसा, ठीक है, फतेहाबाद, जींद, कैथल, ठीक है जी, अंबाला, पंचकुला एंड कुरुक्षेत्र, ठीक है, टोटल सेवन जो है ये बाउंड्री शेयर करते हैं, ठीक है। दोबारा देख लीजिए, सिरसा, फतेहाबाद, जींद, कैथल, कुरुक्षेत्र, अंबाला एंड पंचकुला, ये सारे डिस्ट्रिक्ट जो हैं हमारे पंजाब के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। नेक्स्ट आ जाता है राजस्थान। राजस्थान के साथ भी सेवन शेयर करते हैं, पंजाब के साथ भी सेवन शेयर करते हैं, उत्तर प्रदेश के साथ भी टोटल सेवन जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो बाउंड्री शेयर करते हैं, ठीक है। राजस्थान की बात करें, फर्स्ट आ गया हमारा सिरसा, ठीक है, दूसरा फतेहाबाद, थर्ड हिसार, ठीक है, भिवानी, महेंद्रगढ़, ठीक है जी, रेवाड़ी एंड मेवात, ठीक है। तो इसीलिए मैप ओपन करना है, मैप को देखते हुए चलेंगे, डिस्ट्रिक्ट की जो लोकेशन है हमें पता चलती जाएंगी, ठीक है। इजीली हम बॉर्डर साथ साथ याद करते जाएंगे, ठीक है। तो दोबारा रिपीट कीजिए, सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी एंड मेवात, ठीक है। तो ये सात डिस्ट्रिक्ट जो हैं हमारे बाउंड्री शेयर करते हैं हरियाणा के विद the Rajasthan. अब हमें लास्ट देखने हैं हमारे उत्तर प्रदेश के साथ, ठीक है। एंड उत्तर प्रदेश के साथ सबसे पहले यमुनानगर, ठीक है। सेकंड हो गया हमारा जी करनाल, क्लियर है। थर्ड पानीपत, सोनीपत, ठीक है जी। उसके बाद देखिए दिल्ली आ गया, तो दिल्ली के डिस्ट्रिक्ट भी हम बाद में देखेंगे, ठीक है जी। उसके बाद आ गया फरीदाबाद, पलवल, मेवात, ठीक है। तो मेवात जो है उसने राजस्थान के साथ भी बाउंड्री शेयर की है एंड उत्तर प्रदेश के साथ भी बाउंड्री शेयर की है, ठीक है। दिल्ली जो हमारा है that is a different हमारी यूनियन टेरिटरी है, ये किसी स्टेट का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो ये याद रखना है हमें। दिल्ली के साथ कौन कौन से जो है डिस्ट्रिक्ट हमारे बाउंड्री शेयर करते हैं, सोनीपत, झज्जर, गुरुग्राम एंड फरीदाबाद, क्लियर हो गया। एंड चंडीगढ़ के साथ सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री शेयर करता है, that is Panchkula, clear. तो अभी सारे डिस्ट्रिक्ट जो भी बाउंड्री शेयर करते हैं with the map you can easily revise it, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल वे है रिवाइज करने का। एक मैप लीजिए हरियाणा का, उस पर लैटिट्यूडनल एक्सटेंट लिखिए 27 नॉर्थ टू 30 नॉर्थ, ठीक है, 74 ईस्ट टू 77 ईस्ट, ठीक है ना। तो ये सारा लिखिए, उसके बाद बाउंड्री शेयर जो करते हैं वो सब लिखिए और इजी वे में उसको दो चार बार आप देखेंगे आपके माइंड में जो है इमेज अच्छे से बन जाएगी, क्लियर है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है अगर हम Haryana GK को शुरू कर रहे हैं। So I hope you are clear, ठीक है। तो आगे चलते हैं सेशन में। ये हमने देख लिया है सारा, ठीक है। और उसके बाद हमने लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट देख लिया और लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट का एक पॉइंट मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ। विकीपीडिया पे कहीं कहीं जो है विभा भिवानी जो है उसका एरिया जो है वो ज़्यादा शो किया है, वो बिल्कुल इन्फॉर्मेशन गलत है। ऑफिशियली अगर देखेंगे, ठीक है, तो भिवानी का जो एरिया है वो 3800 स्क्वायर किलोमीटर है एंड जो हमारा सिरसा है उसका 39 समथिंग जो है स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। So Sirsa is the largest district of the Haryana, clear. And इतनी बार हमने लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड जो है रिपीट कर दिया है। So I hope you are very much, आपके भी माइंड में ये जो चीज़ें हैं ये याद होती जा रही है, ठीक है जी। नेक्स्ट देखते हैं हमारी स्लाइड, ठीक है। और ये बिल्कुल अगेन बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस आ गए हमारे। State animal of the Haryana is black buck, ठीक है। एंड ब्लैक बक जो है काला हिरन जिसको बोलते हैं is also the state animal of Punjab. तो स्टेट एनिमल एंड जो हमारी कैपिटल है ये दोनों पंजाब एंड हरियाणा शेयर करते हैं, क्लियर है। उसके बाद स्टेट बर्ड, ठीक है, ब्लैक फ्रैंकोलिन, ठीक है। ब्लैक फ्रैंकोलिन को हिंदी में क्या बोलते हैं, ठीक है, तीतर, काला तीतर, ठीक है। उसके बाद state tree peepal and state flower is lotus, ठीक है। तो ये चारों जो है बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन है, याद रखना है हमने, ठीक है। काला हिरन, काला तीतर, पीपल एंड लोटस, कमल का फूल, ये सारे जो हैं हमारे स्टेट सिंबल्स हैं, क्लियर है जी। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। जो भी हमने पढ़ा है क्वेश्चन फॉर्म में देखेंगे कि हमें अच्छे से वो याद हो गया है या नहीं, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, right. So which of the following is the latitudinal extension of the Haryana, ठीक है। तो लेटीट्यूडनल एक्सटेंशन, राइट, इस क्वेश्चन में जो मैंने आपको बताया था ना, अगर आप नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट देख लेंगे तो हो जाएगा, वो अप्लाई करना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है ना, इसमें कोई इतना कन्फ्यूजन वाला पॉइंट जो है वो नहीं है। सो ऑप्शन देखते हैं, 27 degree 39 minutes north latitude to 30 degree 55 minutes north latitude, ठीक है। फिर उसके बाद डिफरेंस जो आ रहा है वो आ रहा है हमारे south east south and east का, ठीक है। ये जो है हमारे मेजर डिफरेंसेस आ रहे हैं जिनको आपने देखते हुए चलना है कि कौन सा इसमें से सही है, ठीक है। तो लैटिट्यूड की मैंने बात की थी, latitude are the parallel to the equator, ठीक है। इक्वेटर के पैरेलल जो होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, लैटिट्यूड। एंड लैटिट्यूड जो होते हैं वो ऑलवेज नॉर्थ एंड साउथ जो है इनसे रिप्रेजेंट इनको किया जाता है, ठीक है। लॉन्गिट्यूड जो होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, वो ईस्ट एंड वेस्ट में आते हैं, ठीक। सो ईस्ट तो हमारा सबसे पहले कट हो गया, ठीक है, ईस्ट में हमारा लैटिट्यूड नहीं आता। इंडिया जो है it is part of the northern, northern hemisphere, ठीक है। सो आंसर क्या बचा हमारे पास, ए, ठीक है। 27 degree 39 minutes north to 30 degree 55 minutes north जो है is the latitude of Haryana, ठीक है। एंड लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट क्या है हमारा हरियाणा का, 74 डिग्रीज, ठीक है, 74 degrees east to 77 degrees east. Clear है, ये चीज़ें आपने याद रखनी है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं अब, which is the northern most district of the Haryana, ठीक है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसमें मैं ये भी लिख सकती थी कि which is the northern most, ठीक है, पॉइंट ऑफ द हरियाणा, ठीक है। तो वो भी देख लेते हैं, which is the northern most district of Haryana, Mewat, Jhajjar, Panchkula या फिर करनाल, ठीक है। तो मेवात क्या है हमारा, सदर्न मोस्ट, ठीक है। मेवात में दोहा जो हो जाता है वो हमारा सदर्न मोस्ट पॉइंट हो जाता है। एंड आंसर है हमारा C, Panchkula. Panchkula is the northern most district of the Haryana with Sadpur as the most northern point, ठीक है। तो ये भी हमने याद रखना है। These are the important things. ऐसे ही क्वेश्चन स्टेटमेंट वाइज में भी आएंगे, हमें फोकस करना है कि हम जो चीज़ें पढ़ के जा रहे हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट हो, ठीक है। Next, Haryana shares its border with dash states and dash union territories, ठीक है। तो कितनी स्टेट्स एंड कितनी यूनियन टेरिटरीज के साथ जो हरियाणा अपनी बाउंड्री शेयर करता है, 3 स्टेट्स और 2 यूनियन टेरिटरीज, 3 स्टेट्स और 1 यूनियन टेरिटरी, 4 स्टेट्स और 2 यूनियन टेरिटरीज और 5 states and 2। So answer is D 5, ठीक है। पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, यूपी, राजस्थान, ठीक है, ये 5 जो है हमारी स्टेट्स हैं, राज्य हैं, ठीक है। और 2 केंद्र शासित प्रदेश जो हैं चंडीगढ़ एंड दिल्ली के साथ जो हरियाणा है अपनी बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है। और हमने ये भी देखा है कि हर एक राज्य के कितने जो ज़िले हैं हरियाणा, उसके हमारे हरियाणा के कितने ज़िले जो हैं वो हर एक राज्य के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, उसको भी बहुत अच्छे से याद करना है। बहुत ईजी है, मैप के थ्रू कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number fourth, Which of the following is the state animal of Haryana, ठीक है, या मैं इसको स्टेटमेंट के तौर पे अगर पूछूं, सो स्टेटमेंट आ जाएगी कि क्या हरियाणा, ठीक है, does the state animal of Haryana and Punjab are similar, simple C statement आ गई, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट कोई और पूछ लेंगे, लोटस इज द स्टेट, अ, जो फ्लावर ऑफ द हरियाणा, ठीक है। So which is the correct, both the statements are correct. ऐसे करके क्वेश्चंस आ सकते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन के ऊपर ध्यान देना है, right. So which of the following is the state animal of the Haryana, gharial, black buck, sambar deer और Gangetic dolphin. So answer is black buck, काला हिरण, ठीक है। सो आंसर क्या है हमारा, B, black buck. And Punjab and Haryana का state animal is also same. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, in terms of the population, population के हिसाब से Haryana ranks as a dash state in India, ठीक है। तो पॉपुलेशन के हिसाब से जो हरियाणा है वो इंडिया में कितने नंबर पे आने वाला राज्य है, ठीक है, 20, 21, 19 या 16, ठीक है जी। सो ऑप्शन जो करेक्ट है हमारा, ठीक है, दैट इज 17, ठीक है। तो यहाँ पे गलती है, याद रखेंगे 17 है इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है। फॉर्मेशन ऑफ हरियाणा जब हुई तब इंडिया का कौन सा राज्य बना, तब इंडिया का सेवनटीन्थ स्टेट ही बना था हरियाणा पॉपुलेशन के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, क्योंकि उसके बाद हमारी सेंसस अभी तक हुई नहीं है ड्यू टू कोविड। पॉपुलेशन के हिसाब से भी सेवनटीन्थ है, फॉर्मेशन के हिसाब से भी सेवनटीन्थ है, and area wise it is twentieth with 44,212 square kilometre of the area, ठीक है। ऐसे ही ये सारी चीज़ें आपको भी याद हो जाएंगी, बस अच्छे से रिवाइज करते हुए चलिए, राइट। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, who is the governor of Haryana, ठीक है। So who is the chief minister of Haryana, who is the governor of Haryana, these are the basic question that you must remember, ठीक है। सो चीफ मिनिस्टर है श्री मो-, अ, खट्टर जी, ठीक है। And who is the governor, R N Ravi, Bandaru Dattatreya, Banwari Lal Purohit या सत्यदेव नारायण आर्य, ठीक है जी। सो करेक्ट आंसर क्या हो गया, बी, ठीक है। Bandaru Dattatreya is the present governor of the Haryana, ठीक है। सो ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बट ये क्वेश्चंस भी आपने एक बार रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। सिर्फ एक बार हमने अच्छे से रिवाइज करने हैं, कोई चेंज आता है, कई बार क्या होता है एग्जाम से पहले कुछ चेंजेस आ जाते हैं जो हम नोटिस नहीं करते हैं, ठीक है। तो ऐसे बेसिक क्वेश्चन को किसी भी एग्जाम में जा रहे हैं तो ज़रूर देख के जाया कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, when was the state of Haryana form, ठीक है। सो पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो है वो आया था, ठीक है, on the recommendation of the state reorganisation committee. तो उसके बाद जो है क्या हमने किया था डिस्कस कि पंजाब को जो है तीन हिस्सों में बांटा गया था on the basis of language, Punjab, Haryana and Himachal Pradesh, ठीक है। सो हरियाणा जो है कब बना था, so answer is very easy, first November 1966। Haryana day कब मनाया जाता है, फर्स्ट नवंबर को, ठीक है। हरियाणा कौन सा स्टेट बना on the number of formation, seventeenth, ठीक है। Very good, I hope you are very much clear.
Next question, how many seats does Haryana have in the Rajya Sabha? ठीक है, राज्यसभा में हरियाणा की कितनी सीट्स हैं? ठीक है, कितने प्रतिनिधि जो है हरियाणा के चुन के जो है वो राज्यसभा में जाते हैं, ठीक है, फाइव सिक्स सेवन और फोर, ठीक है। तो ये भी एक बेसिक सा क्वेश्चन है जो आपको ध्यान में रखना है। सो आंसर इज फाइव, ठीक है, राज्यसभा में जाते हैं फाइव एंड लोकसभा में जी टेन, राइट। लोकसभा में हरियाणा को है टेन सीट्स की रिप्रेजेंटेशन, राज्यसभा में है फाइव, ठीक है। तो ये भी चीज़ें आपने याद रखनी है, बहुत ही ईजी पॉइंट्स हैं, बट चलिए धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम पूरा एडवांस लेवल तक अपना Haryana GK को कवर करेंगे और एग्जाम स्पेसिफिक, हमें ये नहीं है कि पीएचडी कर लेनी है, हमें एग्जाम स्पेसिफिक अपनी preparation के ऊपर फोकस करना है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nine, consider the following statements, ठीक है। अब क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बस एक स्टेटमेंट फॉर्म में है जिसको देख के जो है स्टूडेंट्स डर जाते हैं, तो हम उस क्वेश्चन के उसी फॉर्मेट में अपनी preparation को जो है लेके जाएंगे, ठीक है, सो that exam में हम इस क्वेश्चन को अच्छे से हैंडल कर पाएँ। सो ए स्टेटमेंट है Haryana is the only state in India, ठीक है, that has a common capital with the other state, ठीक है। Second, Haryana is the largest producer of the wheat in India, ठीक है। एंड ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, सिलेक्ट द करेक्ट, कहीं कहीं यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा होता है, ठीक है, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ के चलना है आपने, ठीक है। So select the correct code जो है आपसे पूछा गया है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ए वन ओनली, टू ओनली, ठीक है, बी ओनली, बोथ या फिर कोई भी करेक्ट नहीं है, ठीक है। सो आंसर क्या हो जाता है हमारा, ए, ठीक है, वन जो है ए ओनली जो है हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हरियाणा जो है सिर्फ ऐसी स्टेट है जो अपना कैपिटल शेयर करती है with another state that is Punjab, ठीक है। सो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। थोड़ी देर के लिए आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना ने भी जो है किया है, बट हरियाणा ही जो है इतनी देर से, मतलब Haryana and Punjab is the right answer, right. उसके बाद सेकेंड स्टेटमेंट हमारी गलत है, Haryana is the largest producer of wheat in India, no. According to the recent rankings, ठीक है, मध्य प्रदेश जो है is the sorry Uttar Pradesh is the largest producer of the wheat in India, followed by Madhya Pradesh, Punjab and then Haryana, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो हमारी हो जाती है गलत हो जाती है। इकोनॉमी में हम ये भी सारा अपना कवर करेंगे, हरियाणा की इकोनॉमी, सो डोंट वरी, ठीक है, ये भी हम अच्छे से कवर कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ठीक है। सो ये क्वेश्चन है consider the following statements, again statement time questions, क्योंकि इनकी हमें प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। क्वेश्चन में बताना क्या है, करेक्ट कोड की करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी, ठीक है। सो फर्स्ट स्टेटमेंट है हिसार विद द, ठीक है, three thousand nine hundred and eighty three square kilometre area is the largest district of the Haryana, ठीक है। और दूसरी स्टेटमेंट हमें क्या बताती है, Rohtak and Charkhi Dadri does not share boundaries with any other state, ठीक है। तो हमने क्या डिस्कस किया था कि हमारी जो सबसे लार्जेस्ट स्टेट है वो कौन सी है, सिरसा, ठीक है, Sirsa is the largest state. तो यहाँ पे ये जो हो गया ये गलत हो गया, ठीक है। जो हमें इंफॉर्मेशन दी गई है, डाटा दिया गया है of the Sirsa is very correct, this is the total area of the Sirsa only, ठीक है। So Sirsa is the largest state, largest district of the Haryana, ठीक है। एंड तो पहली स्टेटमेंट क्या हो गई हमारी गलत, और दूसरी बिल्कुल करेक्ट है। Rohtak and Charkhi Dadri does not share boundary with any other state, ठीक है। तो ये भी अगर स्टेटमेंट अब आएगी तो आपने ध्यान में रखनी है। तो आंसर क्या हो गया हमारा second, that is B only is the correct answer, right. So I hope you are very much clear कि किस हिसाब से हमें मैप का यूज़ करके हरियाणा के सबसे पहले बेसिक्स को समझना है। उसके बाद जब हम बात करेंगे कि ठीक है यमुनानगर में ये है या फिर नेशनल पार्क कहाँ पे है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, तो आप वो ईजिली याद कर पाएंगे अगर आप पहले जो है हरियाणा के मैप को अच्छे से याद कर पाते हैं, ठीक है। एंड हमने बहुत ही थॉरली सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन को कवर कर लिया है। सो इस वीडियो में जो भी इन्फॉर्मेशन है इसको आप अच्छे से दो तीन बार रिवाइज कर लीजिए, राइट। एंड अगर आप हरियाणा के एग्ज़ाम को अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, सो abhimanu IAS, ठीक है, जो कि एक ओल्डेस्ट नेम है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में, आपके लिए एक बिल्कुल न्यू बैच लेके आया है, एक dedicated Haryana prelim focus batch लेके आया है, जिसमें हम 75 डेज में HCS Prelims को बहुत ही अच्छे से टारगेट करेंगे। इसमें आपको ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस मिलेंगी। सी सैट, ठीक है, सी सैट को लेके काफ़ी बच्चे डर जाते हैं, सी सैट का आपका डेडिकेटेड बैच रहेगा, आपको पीडीएफ एंड नोट्स मिल जाएंगे। आपकी टेस्ट सीरीज़, ठीक है, टेस्ट सीरीज़ भी हमने जो है बहुत ही अच्छी, बहुत ही इसके बारे में मैं आपको मैं किसी वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी कि आपको कितना अच्छा इसमें एनालिसिस मिलता है, ठीक है। abhimanu IAS की टेस्ट सीरीज़ में you get a deep analysis कि आपका कौन सा सब्जेक्ट और कौन सा टॉपिक वीक है, ठीक है। उसके साथ साथ आपको मेंटरशिप तो मिलेगी ही, ठीक है। तो ये सब अगर आप भी इस अच्छी preparation के एक वे को समझना चाहते हैं, ठीक है, एक क्या है, एक पूरे सिस्टमेटिक वे में जो है preparation करना चाहते हैं, तो जुड़िए abhimanu IAS के साथ, राइट। एंड ये जो बैच है इसमें ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही क्लासेस रहेंगी, बिल्कुल लाइव बैच है, ठीक है। एंड ये इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं, डिटेल्स आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, ठीक है जी। So thank you so much, I hope you are clear with Haryana GK basics, ठीक है। हम नेक्स्ट सेशन में अपने हरियाणा के और जीके के और इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जो टॉपिक वाइज हैं, उनको और प्रिपेयर करेंगे। Till then keep learning, revise the session fully. Next time इनमें से भी हम क्वेश्चन पूछेंगे। Thank you ji. So thank you so much and keep learning.